Hello friends, welcome to my YouTube channel Simar cooking studio. आज हम तिल और गुड़ की बर्फी बनाएंगे। तो चलिए तिल और गुड़ की बर्फी की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते
तिल गुड़ की बर्फी बनाने के लिए सबसे पहले हम तिल को रोस्ट करेंगे। यहाँ पर मैंने तीन सौ ग्राम के करीब वाइट तिल लिए हैं। अब हम इन्हें रोस्ट करेंगे। तिल को हम पैन में डाल देंगे और अच्छे से तीन चार मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पर रोस्ट करेंगे। तीन से चार मिनट हो चुके हैं तिल को हमें रोस्ट करते हुए। तिल अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए एक प्लेट में निकाल लेंगे। तिल ठंडे हो चुके हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट पे निकाल लेंगे। अब हम इन्हें दरदरा ग्राइंडर जार में पीस लेंगे। बर्फी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पचास ग्राम के करीब देसी घी लिया है। देसी घी को हम पैन में डाल देंगे और अच्छे से इसे मेल्ट करेंगे। घी हमने बर्फी को टेस्टी बनाने के लिए डाला है। अगर आप घी का यूज़ तिल गुड़ की बर्फी में नहीं करना चाहते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। घी मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे गुड़। यहाँ पर मैंने ढाई सौ ग्राम के करीब दो सौ पचास ग्राम्स के करीब क्रश किया हुआ गुड़ लिया है। अब हम इसे कढ़ाई में डालेंगे और अच्छे से मेल्ट करेंगे। गुड़ को मेल्ट करने के लिए हम एक टीस्पून इसमें पानी डालेंगे। देखिए गुड़ मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है। गुड़ को मेल्ट करते वक्त हमें गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है। गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। बस हमें इस बात का ध्यान रखना है कि गुड़ ज़्यादा हमें पकाना नहीं, नहीं तो बर्फ़ी सॉफ्ट नहीं बनेगी। अब हमने जो तिल हाफ दरदरे पीसे हैं उसे हम गुड़ की चाशनी में डाल देंगे।
और हाफ जो हमने ऐसे ही रखे हैं इन्हें भी हम इसमें डाल देंगे। इससे टेस्ट दोनों से बर्फी का बहुत अच्छा आएगा और टेक्सचर भी बहुत अच्छा आएगा। अब हम तिल और गुड़ के मिक्सचर को अच्छे से मिक्स करेंगे। टेस्ट के लिए हम एक छोटी चम्मच डालेंगे इलायची पाउडर। मिक्सचर अच्छे से जमने के लिए रेडी हो चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ग्रीस किए हुए टिन में निकाल लेंगे। टिन में हमने बर्फी जमानी है, उसे अच्छे से घी से ग्रीस कर लेंगे। गुड़ का जो मिक्सचर बनाया है वो डाल देंगे। ध्यान से डालें क्योंकि मिक्सचर थोड़ा सा गर्म है। अब हम इसे अच्छे से मिक्सचर को सभी तरफ से दबा दबा कर सेट कर लेंगे। मिक्सचर अच्छे से सेट हो चुका है। गार्निश के लिए हम ऊपर से थोड़े से तिल डाल देंगे और थोड़े से मैंने आलमंड्स बादाम लिए हैं। आलमंड्स और तिल से हम तिल और गुड़ की बर्फी को अच्छे से गार्निश कर देंगे और इसे अच्छे से दबाकर सभी तरफ से प्रेस करेंगे। हम इसे पाँच मिनट ठंडा होने देंगे।
पीसेस बर्फी के अच्छे से निकल आए, इसलिए हम पहले ही निशान लगा देंगे।
निशान हमने लगा लिए हैं। अब हम इसे अच्छे से ठंडा करेंगे। बर्फी जो हमने जमने के लिए रखी थी अच्छे से ठंडी हो चुकी है।
अब हम पीसेस निकाल लेंगे। ध्यान से निकालें पीसेस और प्लेट पे रखते जाएंगे। मैं एक पीस आपको और कट करके दिखाती हूँ। देखिए कितनी अच्छी बर्फ़ी बनके रेडी हुई है। इसे भी हम प्लेट पर निकाल लेंगे और ऐसे ही सभी पीसेस कट कर लेंगे।
तिल और गुड़ की बर्फ़ी के पीसेस को हमने एक प्लेट में निकाल लिया है। देखिए बर्फ़ी देखने में ही कितनी डिलीशियस और यमी लग रही है।
लोहड़ी और मकर संक्रांति के त्यौहार पर आप इस बर्फ़ी को ज़रूर बनाएं। अगर फ्रेंड्स आपको हमारी आज की तिल गुड़ बर्फ़ी की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।